और भारतिय जनता पार्टी इस तर तक गिर सकती है कि आज उन्होंने सुबह सुबह तिहाड जेल के माध्यम से तिहाड जेल प्रशासन के माध्यम से कुछ डॉक्यूमेंट्स मीडिया को पहुँचाए दिखाने के लिए कि अर्विंद केजरीवाल के स्वास्त में कोई समस्या नहीं है लेकिन भारतिय जनता पार्टी को ये पता होना चाहिए कि अंत में चाहे वो जितना भी जूट बोलें जीत हमेशा सच्चाई की ही होगी और जो डॉक्यूमेंट्स भारतिय जनता पार्टी ने रिलीज किये उनहीं में तिहाड जेल के मेडिकल आफिसर की रिपोर्ट है ये रिपोर्ट जो साफ साफ दिखा देती है कि अर्विंद केजरीवाल जी के स्वास्त के साथ क्या खिलवार हो रहा है अगर इसी तरह अर्विंद केजरीवाल जी का शुगर लेवल लगातार गिरता रहा खतरनाक लेवल तक पहुचता रहा और खास करके रात के समय में अगर शुगर लेवल गिरता रहा तो अर्विंद केजरीवाल जी को मा में जा सकते है अर्विंद केजरिवाल जी को ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है अर्विंद केजरिवाल जी की ब्रेन को पर्मनेंट डामेज हो सकता है और ये तिहाड जेल की रिपोर्ट दिखा रही है आज उस अर्विंद केजरिवाल की जान को भारतिय जनता पार्टी ने खतरे में डाल दिया है भारतिय जनता पार्टी ने एक जूटे मुकदमे में अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार कर लिया पहले अपनी राजनेतिक हत्यार Enforcement Directorate ED से उनको गिरफतार करवाया जब उनको समझ में आ गया कि उस मुकदमे में वो जेल से बाहर निकलने वाले हैं ट्राइल कोट से जमानत मिल गई सुप्रीम कोट से भी जमानत मिलने वाली है तो अपने दूसरे राजनेतिक हत्यार CBI से उनको गिरफतार करवा लिया इसलिए कि जब ED से जमानत मिल जाए जो कि कुछ दिन पहले सुप्रीम कोट से मिल गई फिर भी अरविंद केजरीवाल जी जेल से बाहर ना आपाएं और जेल में भारतिय जनता पार्टी क्या करने की कोशिश कर रही है भारतिय जनता पार्टी अरविंद केजरीवाल के स्वास्त को उनके शरीर को पर्मनेंटली डैमेज करने के लिए अब उनके शरीर को पर्मनेंटली खराब करने की कोशिश कर रही है अर्विंद केजरीवाल जी 30 साल से डायबिटीज के मरीज है कोई भी डॉक्टर आपको बताएगा कि डायबिटीज की बीमारी में या तो आपका शुगर लेवल बहुत उपर चला जाता है या बहुत नीचे आ जाता है शुगर लेवल उपर जाने से इनसान धीरे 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 जाके उसको सीरियस बीमारी होती है लेकिन जब एक डायबिटीज के पेशेंट का शुगर लेवल एकदम से नीचे गिर जाता है तो वो तुरंत जान लेवा हो सकता है उसमें आपको कोई समय नहीं मिलता 20-30 मिनट के अंदर वो व्यक्ति कोमा में जा सकता है उसको brain stroke हो सकता है उसको brain hemorrhage हो सकता है उसकी मौत हो सकती है मात्र 20-30 मिनट का समय मिलता है अगर किसी व्यक्ति का sugar level खतरनाक levels पर पहुँच जाए और इतना गिर जाए कि उस व्यक्ति का शरीर काम करना बंद कर दे शुगर अगर brain तक ना पहुँचे तो brain damage permanent हो चाए अर्विंद केजरिवाल जी का sugar level इस खतरनाक स्तर पर पांच बारी गया है उनका sugar level 50 तक पहुँच गया वो इतना serious है कि 50 के sugar level पर मरीज को अस्पताल में भरती करा देते हैं क्यूं कराते हैं क्यूंकि 50 के sugar level पर 20 से 30 मिनट में इंसान की जान भी जा सकती है आज अर्विंद केजरिवाल जी जो दिल्ली के मुख्य मंत्री हैं आज अर्विंद केजरिवाल जी जो दिल्ली के लोगों के भाई हैं उनके बेटे हैं आज अर्विंद केजरिवाल जी जिनको पूरा देश एक राजनेतिक नायक के रूप में देखता है आज उस अर्विंद केजरिवाल की जान को भारतिय जनता पार्टी ने खतरे में डाल दिया है सब को पता है अर्विंद केजरिवाल टाइबिटीस के मरीज हैं सब को पता है कि लो शुगर लेवल होने से अरविन केजरीवाल की जान को खतरा हो सकता है और भारतिय जनता पार्टी इस तर तक गिर सकती है कि आज उन्होंने सुबह सुबह तिहार जेल के माध्यम से तिहार जेल प्रशासन के माध्यम से कुछ डॉक्यूमेंट्स मीडिया को पहुँचाए दिखाने के लिए कि अरविन केजरीवाल के स्वास्त में कोई समस्या नहीं है लेकिन भारतिय जनता पार्टी को ये पता होना चाहिए के अंत में चाहे वो जितना भी जूट बोलें जीत हमेशा सच्चाई की ही होगी और जो डॉक्यूमेंट्स भारतिय जनता पार्टी ने रिलीज किये उनहीं में तिहार जेल के मेडिकल आफिसर की रिपोर्ट है ये रिपोर्ट जो साफ साफ दिखा देती है कि अर्विंद केजरिवाल जी के स्वास्त के साथ क्या खिलवार हो रहा है तिहार जेल के सीनियर मेडिकल आफिसर के द्वारा साइंड ये रिपोर्ट खुद ये बता रही है कि अर्विंद केजरिवाल जी को डाइबिटीज है वो उनको लगातार उनका वजन कम हो रहा है उनको लगातार बाडी एक और वीकनेस हो रहा है और उनको लगातार शुगर लेवल गिरने की समस्या आ रही है यह आम आदमी पार्टी नहीं कह रही है यह हम नहीं कह रही है ये तिहार जेल के सरकारी डॉक्टर कह रही है अगर इसी तरह अर्विंद केजरीवाल जी का शुगर लेवल लगातार गिरता रहा खतरनाक लेवल्स तक पहुँचता रहा और खास करके रात के समय में अगर शुगर लेवल गिरता रहा तो अर्विंद केजरिवाल जी कोमा में जा सकते हैं अर्विंद केजरिवाल जी को ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है अर्विंद केजरिवाल जी की ब्रेन को पर्मनेंट डैमेज हो सकता है और ये तिहाड जेल की रिपोर्ट दिखा रही है मैं भारतिय जनता पार्टी से ये कहना चाहूंगी कि अर्विंद केजरीवाल जी के स्वास्त के साथ खिलवार बंद करो अर्विंद केजरीवाल के स्वास्त पर राजनीती करना बंद करो अगर देश की जनता से नहीं डरते हो कम से कम भगवान से तो डरो और किसी के स्वास्त और किसी की जिंदगी के साथ खिलवार मत करो